नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गगन और स्वागत है आज के इस वीडियो में जहां हम बात करने वाले हैं Kia Carnival के बारे में। जी हां, ये अपडेटेड Kia Carnival है जो कि जल्द ही इंडिया में लॉन्च होने वाली है। क्या सब फीचर्स है, क्या चीज़ें बदल गई हैं, उनकी बात करते हैं। जो करंट Carnival है उससे बेहद ही ज़्यादा प्रीमियम ये है और क्या सब फीचर्स है सबकी हम बात करेंगे। एडास वेडास फंक्शन जो है वो भी इसमें ऐड किए हुए हैं। चलिए ओके, तो चाबी से शुरुआत हम करेंगे और चाबी में क्या कुछ चीज़ें दी हुई है वहाँ से हम बात करते हैं। देखो चाबी में बहुत सारे फीचर्स है, लॉक अनलॉक और होल्ड वाला जो है आपको बूट अगर ऊपर करना है तो वो यहाँ पे है, बट यहाँ से अगर आप होल्ड करके रखेंगे तो गाड़ी आपकी चालू हो जाएगी और यहाँ से अगर होल्ड करेंगे तो दरवाजे जो है पीछे वाले वो खुल और बंद हो जाएंगे। जैसे कि फॉर एग्जांपल इधर वाला तो नहीं, मैं इधर वाला करके बताता हूँ आपको। जहाँ पे आप देखेंगे वो दरवाज़ा खुल रहा है अभी, वो मैंने यहाँ से दबाया है इसलिए खुल रहा है। मैं चाहूँगा तो उसको यहीं से जो है बंद भी कर सकता हूँ, जो कि अभी ये देखो वो बंद हो रहा है, which is a very nice thing जो कि करंट Carnival में भी आता है, पर उसकी चाबी थोड़ी सी अलग आती है। एनीवे यहाँ पे जो है आपके पास में एलईडी लाइट्स जो है वो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। काफ़ी बड़ी डीआरएल जो है वो यहाँ पे रन कर रही है, इंडिकेटर्स है, ये आपके पास में आ, मतलब प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स है, आ, वो भी एलईडी है, काफ़ी बढ़िया। नीचे की तरफ फॉग लैम्प जो है वो आप देख पा रहे हैं। Front पार्किंग सेंसर्स आपके पास में यहाँ पे ये ग्रिल जो है वो एक बड़ा चेंज जो है इस पर्टिकुलर गाड़ी में है। नीचे की तरफ एडास के लिए रडार यहाँ पे प्लेस किया गया है। उसके बाद में नया किया का लोगो है, ऑब्वियसली अब तो सारी जगह नया वाला लोगो ही जो है वो देखने को मिल रहा है। यहाँ पे आप ये देख पा रहे हैं ये आपके पास में कैमरा है जो कि और एडास फीचर्स जो है उनमें हेल्प करता है, उनमें कई तरह की चीज़ें ऐड करता है। बहुत ही बड़ा सा ओ है और इस ओ के नीचे आपके पास में जो है ये लगा हुआ है थ्री सिक्सटी डिग्री कैमरा का, जो साइड वाले कैमरा होते हैं वो। अब ये आपके पास में जो चीज़ देख पा रहे हैं एग्जैक्ट ये कि हैंडल्स जो है आपको Hyundai Staria जो है उसमें भी ऑलमोस्ट सिमिलर से हैंडल देखने को मिलते हैं। इसको आप लॉक अनलॉक करने के लिए काम में ले सकते हैं। जब आप इसको खोलते हैं तो उसके बाद बहुत ही लग्जरी कैबिन जो है वो है यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। मैं आपको एक्चुअली पूरा दिखा देता हूँ ऐसे, बहुत ही शानदार ये कैबिन जो है ओवरऑल लग रहा है और शानदार चाबी जो है वो भी यहाँ पे लग रही है। थंबनेल शॉट में ये लगा दूंगा, काफ़ी बढ़िया जो है वो यहाँ पे लग रही है। एनीवे उसके बाद में यहाँ अंदर हम जंप करते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या सब चीज़ें देखने को मिलती है। वेल लग्जरी कैबिन है आपके पास में, यहाँ पे जो है सीट uh, से जुड़ा हुआ है। ये जो आप देख पा रहे हैं, अरे ये क्या टच है, ये लाइट है इसके अंदर। Wow, it looks absolutely amazing. ये डिस्प्ले नहीं है, ये लाइट उस हिसाब से ये कि बहुत ही बढ़िया लग रही है यहाँ पे। मटेरियल सॉफ्ट टच इस्तेमाल किया गया, यहाँ पे भी सॉफ्ट टच, यहाँ पे भी सॉफ्ट टच। स्टारिया के मुकाबले ये थोड़ी सी कार लाइक पोजीशन है, तो उसकी वजह से जो है ये आ, उस तरीके के मटेरियल भी यहाँ पे यूज़ किए गए हैं। बहुत ही बढ़िया फिनिश जो है यहाँ पे ये ब्रश एल्यूमिनियम फिनिश दी गई है। इधर आपके पास में सारे कंट्रोल है, ओ से जुड़ा हुआ, लॉक अनलॉक करना है तो वो भी आपके पास में यहाँ पे है और सारी की सारी one touch down power windows जो है उसका कंट्रोल भी आपके पास में यहाँ पे है। इधर आएंगे तो ये आपके पास में ट्रैक्शन कंट्रोल, स्टेबिलिटी कंट्रोल, ये आप देखेंगे तो लेन कीप असिस्ट वाला सीन है। इधर आपके पास में पावर डोर ऑफ करना है तो वो, रियर आपको हैच खोलना है तो वो, ये आपको साइड के दोनों दरवाजे जो है पीछे वाले वो अगर आपको खोलना है तो वो आपके पास में और यहाँ पे ऑप्शन है। ये आपका स्टीयरिंग व्हील है और स्टीयरिंग व्हील में मल्टीपल चीज़ें। मैं एक्चुअली गाड़ी का इग्निशन ऑन कर लेता हूँ ताकि और की चीज़ें मैं आपको यहाँ पे दिखा पाऊँ। और इग्निशन ओके, इग्निशन यहाँ पे ऑन हो गया है। ये स्टीयरिंग व्हील है। स्टीयरिंग व्हील में इस तरफ जो है आपके पास में बेहद ही सारे कंट्रोल है, क्रूज़ कंट्रोल वगैरह से जुड़े हुए, आपके पास अडेप्टिव क्रूज़ कंट्रोल वगैरह सब आप यहाँ सेट कर सकते हैं। ये जो ऊपर बटन दिए गए हैं इनसे बेसिकली आप एक्चुअली मैं बहुत ही तेज़ इसका वो चल रहा है ब्लोअर, मैं इसका ब्लोअर जो है वो कम कर देता हूँ। इस तरफ जो है आपके पास में अवेलेबल है सारे के सारे मोड वगैरह जो कि आपके Infotainment कंट्रोल करते हैं। पहले बात कर लेते हैं MID की। MID में क्या क्या है और ये ये जो है आपके पास में स्टीयरिंग, ये टिल्ट और टेलीस्कोपिक दोनों वे में एडजस्टेबल है। मैंने अभी इसको सबसे आगे वाली पोजीशन पे अपने यहाँ पे कर लिया है। क्या क्या चीज़ें MID में देखने को मिलती है? वेल, MID में मल्टीपल इन्फॉर्मेशन आपके पास में ड्राइवर असिस्टेंट से जुड़ी हुई सेटिंग्स है, जिसमें warning time, warning volume, driver attention warning, forward safety, forward safety में असिस्ट है या वार्निंग है, दोनों चीज़ें जो यहाँ काम करती है। लेन सेफ्टी में भैया असिस्ट करना है, वार्निंग देनी है, वो भी चीज़ें हैं। ब्लाइंड स्पॉट सेफ्टी में क्या करना है वो भी आपको यहाँ पे देता है। और उसके बाद में पार्किंग सेफ्टी, उसके बाद में नीचे की तरफ cluster, light, door, convenience, units, language, reset, बहुत सारी सेटिंग्स यहाँ पे है आपके पास में। डोर से जुड़ी हुई सेटिंग में automatically lock, unlock, power tailgate opening, कितनी ओपनिंग होनी चाहिए, टेलगेट ऑटो क्लोज होना चाहिए, स्मार्ट टेलगेट, स्लाइडिंग डोर, सबकी <laughs> सेटिंग्स यहाँ पे आपके पास में। कन्वीनियंस में easy seat access, rear occupant alert, welcome mirror वगैरह जो है, ऑटो रियर वाइपर वगैरह, वो सब, वो सर्विस इंटरवल वगैरह जो है उसकी चीज़ें हैं। बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है। ये जो आप देख पा रहे हैं इधर ये टैकोमीटर है आपके पास में, छः हज़ार किलोमीटर की गाड़ी एक्चुअली चल चुकी है। ये आपके पास में स्पीडोमीटर है, नीचे की तरफ रेंज दिखा रहा है। यहाँ पे आपके पास में इस तरफ अगर आप देखेंगे तो ये आपका सारे पावर विंडो जो पावर वाइपर जो कंट्रोल है, ऑटोमेटिक वाइपर कंट्रोल जो है रेंज सेंसिंग वाले वो है। इधर आपके पास में ऑटोमेटिक हेडलाइट कंट्रोल जो है वो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। अगर आप जैसे कि मैंने बताया कि नीचे जो बटन दिया गया है इस बटन को अगर प्रेस करते हैं तो आपका पार्किंग वो लेन की असिस्ट वगैरह जो है वो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ऑन हो रहा है, ऑफ हो रहा है। अगर आप इसको प्रेस करेंगे तो आप क्रूज़ कंट्रोल जो है उस पर चले जाएंगे, और अगर आप इसको प्रेस करेंगे तो जब गाड़ी चल रही होगी तो अड्डा जो आपका होता है कि गाड़ी कितनी दूर कितनी नज़दीक रहनी चाहिए, मतलब बेसिकली अडेप्टिव क्रूज़ कंट्रोल, वो यहाँ से आपका एक्टिवेट हो जाता है। उसके बाद पैडल शिफ्टर जो है वो भी आपको दिए गए हैं। इधर ये बड़ी सी स्क्रीन एक और है जो कि आपने मल्टीपल Hyundai Kia group में ऐसी ऐसी चीज़ें देखी होगी। Phone, Apple CarPlay, radio, media, USB वगैरह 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 वगैरह। यहाँ पे एक और चीज़ है, फ़ोन प्रोजेक्शन जो है वो यहाँ पे नहीं होता है, मतलब कि वायरलेस एंड्रॉइड ऑटो वगैरह जो है वो आपको देखने को नहीं मिलता है। तो ये बड़ी वाली स्क्रीन है प्रॉब्लम, छोटी वाली जो स्क्रीन आती है उसमें वायरलेस वाला है। यहाँ लिखा हुआ है please connect a phone that supports Android Auto का वाया यूएसबी केबल। और उसके बाद में ये नीचे एसी जो है वो यहाँ पे रन करता है मल्टीपल, जैसे ये एसी वेंट है, ये एसी वेंट है, वहाँ आगे भी है। और ये भी बहुत ही बढ़िया फिनिश जो है यहाँ पे इस्तेमाल की गई है। ये टच कंट्रोल है सारे के सारे, हालांकि यहाँ पे आपके पास में वॉल्यूम नॉब और ये वॉल्यूम नॉब और ये आपके पास में ट्यूनिंग के लिए नॉब वगैरह दी गई है। उसके अलावा यहाँ पे मैप, नेविगेशन, रेडियो वगैरह वगैरह जो चीज़ें यहाँ पे एक्चुअली प्री इंस्टॉल मैप नहीं है आपका, वो वो वाला मैप ही चलेगा जो फ़ोन वगैरह में। ये रियर का कंट्रोल है डीफॉगर का, यहाँ पे एसी से जुड़ी हुई और सारी इन्फॉर्मेशन आती है। जब एसी आप चालू कर देते हो, मैं एक्चुअली एक बार चालू करके आपको दिखाता हूँ, बाकी ऑफिस बंद करता हूँ। इधर आपके पास में फ़ोन चार्ज करने के लिए यूएसबी है। ये आपका वायरलेस चार्जर का क्या इंडिकेशन है वो इधर आपके पास में एक और यूएसबी है। वायरलेस चार्जर क्या है? वायरलेस चार्जर ये रहा, देखो अंदर स्लाइड हो रहा है, ये वायरलेस चार्जर है यहाँ पे। ये जो आप देख पा रहे हैं ये पार्किंग ये नॉब है, मतलब P R N D wall gear knob है और बहुत ही बढ़िया फिनिश एक्चुअली इस गियर नॉब की है और काफ़ी बढ़िया लग रहा है। और यहाँ पे जो है आपके पास में ऑटो पार्किंग ब्रेक है, ये ड्राइव मोड चेंज करने हैं आपको, तीन मोड आते हैं, एको नॉर्मल, चार मोड आते हैं, एको नॉर्मल, स्मार्ट और ये चीज़ें। स्मार्ट मोड में क्या होता है I don't know, but her mode के साथ में आप देख पा रहे हैं एक इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो है वो चेंज होता जा रहा है। उसके बाद में इधर आपके पास में सीट वेंटिलेशन है, वार्म कूल क्या करनी है आपको, दोनों चीज़ें आप यहाँ पे कर सकते हो। ये पैसेंजर साइड के लिए, ये ड्राइवर साइड के लिए है। ये आपके पास में पार्किंग चाइम ऑन करनी है, parking camera 360 degree camera. Actually camera की क्लैरिटी बहुत ही ज़बरदस्त है और जूम इन जूम आउट क्या फंक्शंस भी काफ़ी सारे जो है इसमें आपको देखने को मिलते हैं। काफ़ी बढ़िया क्लैरिटी कैमरा की है, which is a very nice thing. उसके बाद में बॉटल होल्डर है बीच में, क्या फ़ोन वोन रखने के लिए है? एक्चुअली नीचे रबराइज भी है तो फ़ोन रखने के लिए भी हो सकता है। ये एक और space है, फिर ये एक और बड़ा space है और इस बड़े space के अंदर तो कुछ नहीं है, लाइट वेट। ओके, यहाँ पे आपके पास में हाथ जो है आप रख सकते हैं। उसके बाद में ये बॉस मोड का भी बॉस मोड है जो कि हमें यहाँ देखने को मिलता है। सीट आगे पीछे करनी है तो इलेक्ट्रिक एडजस्टमेंट उसके यहाँ पे देख पा रहे हैं आप। ये आप जो देख पा रहे हैं ये आपके पास में बड़ा सा ग्लव बॉक्स है, डिसेंट साइज़ का है, लिट अप हो रखा है। और ऊपर की तरफ अगर आप देखेंगे तो इलेक्ट्रोक्रोमिक मिरर है। ये आपके sunroof और लाइट से जुड़े हुए कंट्रोल है, जो कैबिन लाइटिंग है उनसे जुड़े हुए कंट्रोल है। अब sunroof जो है दो मिलती है, एक यहाँ पे और एक वहाँ पे। हमने एग्जिस्टिंग Carnival में भी देखा दो sunroof आपको यहाँ देखने को मिलती है और लाइटिंग एलईडी वाली है, काफ़ी अच्छी है। इनफैक्ट काफ़ी बड़ा जो है ये आपके पास में सनवाइज़र है और इसमें लाइट जो है वो सेपरेटली आपके पास में यहाँ ऑप्शन है। हालांकि ये बड़ा है लेकिन फिर भी स्लाइड होता है तो इसमें इसको पूरे नंबर जाते हैं। <laughs> Hyundai Staria का तो इतना बड़ा है कि वो स्लाइड भी होता है तो भी कुछ करने की जरूरत नहीं है, ऑलरेडी इतना बड़ा स्लाइड होकर और आगे चला जाता है। But this is very nice और सॉफ्ट मटेरियल जो है, फैब्रिक जो है वो यहाँ इस्तेमाल किया गया है, फैब्रिक के ऊपर जो है वो यहाँ इस्तेमाल किया गया है, मतलब ऐसे इसमें अंगुली थोड़ी सी दबती है, तो इट इज़ वेरी सॉफ्ट, जो कि अगेन थोड़ी प्रीमियमनेस में ऐड करता है। हालांकि स्टारिया का एक वर्जन आता है जो और ज़्यादा प्रीमियम है, उसमें यहाँ पे जो है बहुत ही बढ़िया मेटल का इस्तेमाल किया गया। ये आपके पास में सन रूफ है और मुझे actually I can't get over the fact कि मैंने ये देखा, ये बहुत ही सही चीज़ जो है यहाँ पे लगती जा रही है। एनीवे अब मैं इस सीट्स को जिस वो की पावर एडजस्टमेंट के साथ में आती है इसको मैं एडजस्ट करता हूँ और यहाँ पे पीछे चलता हूँ, जहाँ पे आपको पीछे का space मैं दिखाना चाहता हूँ कि कितना space आपको पीछे देखने को मिलता है। पीछे की तरफ जब हम जाएंगे तो आप इसको प्रेस करें, ये दरवाज़ा हमारा खुला और ये अगेन ये भाई जो कलर इस्तेमाल किया गया it is very premium. I don't know India की कंडीशन के हिसाब से भी अच्छा है एक्चुअली, गंदा वंदा भी ज़्यादा दिखेगा नहीं, but it is very nice, बढ़िया लगेगा ये। और इधर पीछे की तरफ आपके पास में ये टच स्क्रीन है जो कि मैं चालू कर देता हूँ और ये किया की टच स्क्रीन है, वैसी सी आपको थीम यहाँ पे देखने को मिल रही है। काफ़ी फ्लूइड एक्चुअली ये टच स्क्रीन है। क्या क्या ऑप्शन है? Netflix, H D M I, screen sharing, settings, mirroring, A V in, podcast, YouTube, ये शायद प्री इंस्टॉल्ड ऐप्स वगैरह जो है जो कि आपके, अरे वाह किड्स थीम वेरी नाइस, ये काफ़ी बढ़िया एक्चुअली लग रही है। और आप इसमें मल्टीपल तरीके से मतलब आप अपनी ऑडियो पे या कार वाली ऑडियो में किसमें सुनना है वो आप यहाँ पे सुन सकते हैं। बीच में ये आपके पास में बड़ा सा space है, बॉटल होल्डर है, फ़ोन होल्डर है, और अगर आपको कुछ नहीं चाहिए तो भैया ऊपर आइए, ये आपके पास में सीट हो गई है जिसमें प्रॉपर हेडरेस्ट है और प्रॉपर सीट बेल्ट तो नहीं है इसमें। एक्चुअली इसमें सीट बेल्ट ही मिसिंग है, जो कि थोड़ा सा वियर्ड है, पता नहीं इसका सीट बेल्ट कहाँ है, मुझे तो नहीं दिख रहा है, शायद इसका कोई सीट बेल्ट जो है वो यहाँ पे नहीं है, which is little bit weird. But इसके अलावा आपके पास में यहाँ क्या ऑप्शन है, ये एक ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट है, नीचे की तरफ और space है जिसमें और चीज़ें रखी जा सकती है, और उसके बाद में इधर आपके पास में ग्रैब हैंडल है, ये एसी से जुड़े हुए कंट्रोल है। Hyundai Staria जो है उसमें भी यही कंट्रोल आते हैं, एग्जिस्टिंग Carnival में भी यही आते हैं क्या, I don't remember, but ये आपके पास में थ्री जोन क्लाइमेट कंट्रोल हो गया, मतलब दो जोन आगे एक जोन आपके पास में यहाँ पे भी एसी कंट्रोल हो गया। उसके बाद में बीच में ये जो है रियर sunroof के कंट्रोल है और लाइटिंग जो है यहाँ पे दी गई है। और उसके बाद में एक्चुअली ये मैं आपको दिखाई चुका था, बट ये देखिए आप यूएसबी जो है वो यहाँ पे दी गई। इनफैक्ट इधर भी ये यूएसबी स्लॉट दिया गया है जिससे आप अपना फ़ोन वगैरह चार्ज करना चाहें तो चार्ज कर सकते हैं। और उसके अलावा मैगजीन होल्डर है, यहाँ पे हुक जो है वो आप देख पा रहे हैं। और एक चीज़ मैं और आपको करके बताता हूँ, ये जो बटन है इससे आप ये बंद कर, एक तो बटन बंद करने में भाई पता नहीं कितने तरीके आते हैं, अलग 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 तरीके आते हैं यहाँ पे भी। और ये टच यहाँ पे भी दिया गया है विच लुक्स वेरी नाइस। यहाँ पे अरे वो धीरे धीरे देखो डिम हुआ है, शायद ये ये थोड़ा सा डिम हुआ है। और यहाँ पे जो है आपके पास में विंडो रोल डाउन रोल करने का कंट्रोल है। ये आपकी लाइट शेड जो है वो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। इस शेड के साथ में अगेन आपको ओपन करना है, इधर से भी कर सकते हो और एल्स आप ऐसे पीछे स्लाइड कीजिए, यहाँ से भी हो जाता है। ये सीट जो है आगे पीछे हो जाती है ऑब्वियसली, तो उसमें आपका जैसे भी रखना होगा उसमें ऑप्शन है। मैं इतना space चाहता हूँ तो लेट्स सी के पीछे कितना space इसके बाद बचता है। इसमें इंग्रेस एग्रेस थोड़ा सा ईजी है स्टारिया के मुकाबले। ये आपके पास में बाय द वे आर्मरेस्ट जो है वो भी आपके पास में यहाँ आती है। आ, मैं इसको नीचे करता हूँ और लेट्स सी कि पीछे कितना ज़्यादा space है। देखो ये टच नहीं हुआ, which is a very nice thing, यहीं तक आता है तो उस हिसाब से इस चीज़ में कोई दिमाग लगाया गया कि पूरी आगे है तो टच ना हो जाए। एनीवे यहाँ पे आ, सीट पीछे ऑप्शन है। एक्चुअली ये ये अगेन जो Carnival है उसकी तरह और भी Seats पीछे भी है आपके पास में, ये जो आप देख पा रहे हैं और Seats है यहाँ पे, तो ऐसा नहीं कि सीट यहाँ ख़त्म हो गई है, ये धीरे से ऐसे ऊपर आती है और और भी सीट जो है पीछे से निकल जाती है। बट हम यहीं तक की बात कर लेते हैं। एक और सीट मिडल में दी गई है जो कि ऐसे होके यहाँ पे आपके पास में ये सीट बन जाती है और which is again a nice touch. और उस ये सीट अगर आपको नहीं यूज़ करनी है तो आप इससे ऊपर पुल कर सकते हो और इसको आर्मरेस्ट टाइप बना सकते हो। ये देखो आप, ये आर्मरेस्ट टाइप चीज़ जो है वो यहाँ पे बन जाती है। क्या सब चीज़ें हैं। थैंक यू, उन्होंने मेरी सीट पीछे ऊपर कर दी है। ये बेंच सीट जो है वो आपके पास में यहाँ पे है। इनमें भी तीनों हेडरेस्ट आपको देखने को मिलते हैं। और अगर आपको नहीं चाहिए तो आप इसे नीचे बकेट में डाल दो और आपके पास में और अच्छा ऑप्शन हो जाता है। इधर आपके पास में आप बॉटल होल्डर्स दिए गए हैं। बॉटल होल्डर्स के साथ में ये यूएसबी आप देख पा रहे हैं। I don't know, काफ़ी अंधेरा यहाँ पे हो गया है। ये यूएसबी आप देख पा रहे हैं, ये हो गई है।
ये भी कवर करने के लिए सनशेड दिया गया which is again a very nice touch. ऊपर आपके पास लाइट यहाँ पे दी गई है और ये एसी वेंट्स जो है वो भी आप यहाँ पे ये देख पा रहे हैं। ये हुआ मामला। पीछे बहुत सारे space, बहुत सारी जगह हैं और यहाँ पे तो भैया देखो सिर्फ बच्चे बैठ पाएंगे, मैं जाऊँगा तो फंस जाऊँगा और मुझे निकालने फिर कोई नहीं आएगा यहाँ पे। पीछे की तरफ आपके पास में यहाँ लाइट जो है वो दी गई है और उसके अलावा यहाँ space दिया गया है, यू कैन सी दैट ये space जो है यहाँ पे बना हुआ है, नीचे और ज़्यादा space दिया हुआ है, बहुत ही बढ़िया। मैं आपको बूट एक्चुअली दिखा देता हूँ। यहाँ पे भी एक्चुअली जब आप देखेंगे which is a nice space, मतलब यहाँ पे भी बैठा जा सकता है, हालांकि थोड़ा थाई सपोर्ट यहाँ पे कम है, but it's is good space actually. तो ये चीज़ें हो गई है। अब मैं आगे कर लेता हूँ इसको। If I move this forward, rear जो है वो भी चेंज हुआ है और काफ़ी बढ़िया लगता है। X S X L Carnival जो कि प्रीमियम ट्रिम है, सबसे टॉप एंड ट्रिम है। ये बाय द वे यहाँ के डिस्ट्रीब्यूटर का बैच लग रहा है, और नीचे क्योंकि ये हैच ऊपर हो जाता है तो फिर भी नॉर्म्स के अकॉर्डिंग लाइट होनी चाहिए, तो लाइट जो है आपके पास में यहाँ नीचे भी दी गई है। ये अगर आपको बूट का इस्तेमाल करना है so you can drop this down, आप इसको नीचे पुश करेंगे तो सब कुछ जो है वो बकेट नीचे जो दी हुई है उसमें जाके फिट हो जाएगा and you have proper boot. और मैं आपको ये दिखा रहा था कि space इधर भी है, यहाँ पे ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट है, उसमें कुछ लगाना चाहें तो वो भी लगा सकते हो आप। और यहाँ पे जो है और ज़्यादा space है जिसमें कुछ रखना चाहें तो वो भी आप यहाँ पे चीज़ें रख सकते हो। वेरी नाइस। कितनी Seats भी काउंट करते हैं, one two three four five six seven eight nine ten eleven. <laughs> बहुत ही बढ़िया। मैं इसको वापस बंद कर देता हूँ। तो ये सब कुछ है भैया कार्निवल्स के बारे में। <laughs> दो Carnival आपके पास में यहाँ पे है और देखते हैं कब इंडिया में आती है, क्या सा फीचर्स के हाथ में आती है। प्लस इंडिया में असेंबल होने वाली है तो प्राइस काफ़ी कंट्रोल रखी जा सकती है। तो आई सस्पेक्ट कि ज़्यादा से ज़्यादा तीन चार लाख रुपए बढ़ाए तो ज़्यादा बेहतर है। बाकी आपके क्या उम्मीदें हैं, क्या सब राय है, वो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई, पसंद लाइक शेयर सब्सक्राइब आप कर सकते हैं। अगले वीडियो दोस्तों हेलमेट पहनिए, सीट बेल्ट पहनिए, सुरक्षित चलिए। धन्यवाद।